नमस्कारम रीजनों आप देख रहे हैं सी यूटी पाइट साला आप सीका बहुत-बहुत स्वागत है लगभग एक साल हो गये हैं और मैं एक कॉमेंट जो है वो कॉमन देख रहा हूं अपने वीडियो में कि सर क्लेम फॉर्म हम लोगे ने फिलब कर दिया है हमारा पेमेंट क करती है ऐसे ही वह अपने क्लेम फॉर्म के थ्रू बच्चों का जो पेमेंट है वो रिटर्न करने के लिए बहुत कहती है लेकिन अभी हो चुका है लगभग मुझे लग रहा है वह अपना एक समिस्टर का एक्जाम दे चुके है एक्जाम उनका चल रहा है मनलब चार से पेमेंट है वह अभी तक उनके अकाउंट में रिटर्न नहीं हुआ है किसी का अमाउंट बहुत जाद है जैसे वी वाप कोर्स की बात करें तो उनका पेमेंट तक है अगर बच्चा पेड़ चिट के अडमिशन लिया था तो वह कम से कम 10-12,000 एक्स्टर पेमेंट किया था बाकि regular fees जो था वो था तो यह बहुत सारा पेमेंट जो है वो बच्चों का बेच्चू के अकाउंट में है और यह पैसा भी तक उनको आपस नहीं दिया गया तो इस वीडियो में आपको बताना चाहूंगा कि किनका पेमेंट रिटर्न हो चुका है किनका पेमेंट रिटर् करना चाहिए देखो अभी कल तक का अपडेट यह है कि कुछ बच्चों का पेमेंट उनको मिला बीए के बच्चों का और बहुत सारे साइंस और जो छोटे डिपार्टमेंट है यानि जहां पर सीटे बहुत कम होती है जहां पर बहुत कम एडमिशन रिफंड का मामला था ज लेकिन बहुत सारे ऐससे डिपार्टमेंट फरकर्टी है जहां पर बहुत ज्यादा एडमिशन था वहां का पेमेंट अभी रिटर्ण नहीं किया गया है तो मैं आपसे यह पुछना चाहरा हो कि अभी भी क्या ऐसे पच्चे हैं जिनका पेमेंट रिटर्ण नहीं हुआ है तो वो comment करके बताएं और मैं एक आपको link दे रहा हूँ description में प्लीज दमाग अच्छे से दमाग में बैठा लो description में ट्विटर का link दे रहा हूँ आप उसको जाके retweet करें जिससे कि उस faculty और department को पता चले कि हाँ आपका payment नहीं आया है और आपका payment वो लोग time से आपको return कर दे ठीक है तो अभी तक का update यही है कि लगभग वो लोग 50-60% से ज्यादा लोग का payment return कर लिए लेकिन अभी भी कुछ लोग का ऐसा है जिनका payment return नहीं हुआ है तो comment करें कि उनका payment return नहीं हुआ है आगे इसका एक updated वीडियो जरूर दोगा जिसमें मैं आपको पूरा complete solution दे दूँगा कि finally आपका payment कैसे आपको मिलेगा तो मुस्कुराते रहें चुनको subscribe करें पर आइकन प्रेस करें और बहुत सारी सुकाम है अरे अर्मार